नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है जोधपुर बीकानेर जिले की बड़ी खबरें। जोधपुर के डांगियावास में सोमवार सुबह इंटरसेप्टर टू पर तैनात यातायात पुलिस के कांस्टेबल अजीत सिंह के पांव पर एक व्यक्ति ने एसयूवी चढ़ा दी। इससे वो गंभीर रूप से घायल हो गया। उसका पांव फ्रैक्चर होने पर मथुरा दास माथुर अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। मौके से फरार एसयूवी की तलाश में नाकाबंदी कराई गई है। पंजीयन नंबर के आधार पर भी तलाश के प्रयास किए जा रहे हैं। रेलवे को कोरोना काल में करोड़ों रुपयों का नुकसान हुआ है। जनरल टिकट और प्लेटफॉर्म टिकट की बिक्री पर रोक लगने से बीकानेर डिवीजन मार्च से दिसंबर 2020 तक करीब एक सौ चौरासी करोड़ रुपए के राजस्व का नुकसान हो गया है। अकेले बीकानेर को 25 करोड़ रुपए का राजस्व नुकसान उठाना पड़ा है। परेशानी जनता को भी भुगतनी पड़ रही है, क्योंकि वर्तमान में चल रही पैसेंजर ट्रेनों में कोई रियायत नहीं दी जा रही है। ट्रेन में सिर्फ रिजर्वेशन करवाने वाला यात्री ही सफर कर पा रहा है। जनरल कोच की सवारी के लिए कोई व्यवस्था नहीं है। जोधपुर जिले के नौसर क्षेत्र में रविवार देर रात सड़क पर सामने आई एक गाय को बचाने की कोशिश में एक जीप बेकाबू होकर पेड़ से जा टकराई। इस हादसे में जीप में सवार करण सिंह की मौत हो गई, जबकि जीप चालक उम्मेद सिंह घायल हो गया। उसे अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। जोधपुर जिले की ओसियां पुलिस ने बाना का बास में मंदिर के ताले तोड़कर दानपात्र व छत्र चुराने के मामले में पर्दाफाश किया है और दो युवकों को गिरफ्तार कर लिया। ग्रामीण पुलिस अधीक्षक अनिल कयाल ने बताया कि सुमेरा राम व बालाराम भील को गिरफ्तार किया गया है। पूछताछ में आरोपियों ने आधा दर्जन से अधिक नकबजनी करना कबूला है। नगरपालिका आम चुनाव के तहत बीकानेर जिले की तीन नगरपालिकाओं में अध्यक्ष और उपाध्यक्ष पद के चुनाव के लिए रिटर्निंग और सहायक रिटर्निंग अधिकारी नियुक्त किए गए हैं। जिला निर्वाचन अधिकारी नमित मेहता के अनुसार नोखा नगरपालिका के लिए रिटर्निंग अधिकारी उपखंड अधिकारी नोखा और सहायक रिटर्निंग अधिकारी के रूप में तहसीलदार नोखा को नियुक्त किया गया है। डूंगरगढ़ नगरपालिका के लिए उपखंड अधिकारी श्रीडूंगरगढ़ को रिटर्निंग अधिकारी तथा नायब तहसीलदार श्रीडूंगरगढ़ को सहायक रिटर्निंग अधिकारी नियुक्त किया गया है। जोधपुर के आर्य समाज महामंदिर में भारत स्वाभिमान प्रांत कार्यालय का शुभारंभ किया गया। इस अवसर पर राजस्थान हाईकोर्ट के न्यायाधीश मनोज कुमार गर्ग ने कहा कि योग से ही हम सभी स्वस्थ जीवन जी सकते हैं। योग से ही भारत विश्व गुरु बनेगा। बीकानेर में प्राइवेट यूनिवर्सिटी की ओर से Jagannath Bajaj memorial online national moot court competition का आयोजन किया गया। दो दिन तक चले इस प्रतिस्पर्धा में इस बार मूट कोर्ट कंपटीशन में मूट प्रॉब्लम के रूप में भारत संख्या की धारा तीन सौ छिहत्तर तथा पोक्सो एक्ट से जुड़े हुए एक मामले को लिया गया। प्रतिस्पर्धा के संयोजक अशोक प्रेम सहायक आचार्य ने बताया कि कंपटीशन में कई विश्वविद्यालयों तथा महाविद्यालयों की टीमों ने भाग लिया। प्रदेश में भले ही दो नेशनल पार्टियों का बोलबाला हो, लेकिन बीकानेर की तीन नगर पालिकाओं में तीन नेशनल पार्टियों ने झंडा बुलंद किया है। मतगणना के बाद श्रीडूंगरगढ़ में भाजपा और नोखा में एनसीपी को स्पष्ट बहुमत मिल गया, जबकि देशनोक नगर पालिका में कांग्रेस सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है। यहाँ कांग्रेस को ग्यारह, भाजपा को दस, प्रगति मंच को एक और निर्दलियों के खाते में तीन सीटें गई हैं। इस त्रिशंकु मुकाबले में निर्दलीय गेम चेंजर की भूमिका में है। यदि यहाँ कांग्रेस को बहुमत मिलता है तो पहली बार उसका बोर्ड बनेगा।
पंजाब नेशनल बैंक अंचल कार्यालय की ओर से दो दिवसीय अंचल स्तरीय मंडल प्रमुख सम्मेलन आयोजित किया गया। सम्मेलन में विभिन्न व्यावसायिक मानकों पर बेहतर प्रदर्शन करने वाले मंडलों व वर्टिकल को सम्मानित किया गया। भरतपुर और भीलवाड़ा में हुई शराब दुखांतिकाओं के बाद जोधपुर पुलिस ने जागरूकता अभियान शुरू कर दिया है। पहले कुछ दिनों तक बस्तियों में शराब बनाने वालों के खिलाफ कार्रवाई की गई। अब रातानाड़ा, नागौरी गेट एवं महामंदिर इलाकों में बस्तियों के लिए थाना क्षेत्रों में जागरूकता कार्यक्रम चलाया गया। महावीर इंटरनेशनल जोधपुर की आम सभा मथुरादास माथुर अस्पताल स्थित महावीर इंटरनेशनल धर्मशाला में आयोजित की गई। इस अवसर पर जरूरतमंदों को साइकिलें वितरित कर सेवा कार्य किया गया। जोधपुर स्थित जयनारायण व्यास विश्वविद्यालय में राष्ट्रीय सेवा योजना के राष्ट्रीय स्तर पर चयन हुए पाली के स्वयंसेवक मनोहर सिंह को कुलपति डॉक्टर प्रवीण चंद्र त्रिवेदी द्वारा सम्मानित किया गया। प्राणी शास्त्र विभाग के मनोहर सिंह का राष्ट्रीय स्तरीय पूर्व गणतंत्रता दिवस परेड 2021 में राज्य तथा विश्वविद्यालय का प्रतिनिधित्व करने पर सम्मानित किया गया। जोधपुर जिला एथलेटिक्स संघ की ओर से क्रॉस कंट्री दौड़ का आयोजन सिद्धनाथ मार्ग पर किया गया। विजेताओं को वरिष्ठ एथलीट बाबूलाल भंडारी व अंतर्राष्ट्रीय प्रशिक्षक सोहनलाल चौधरी व भोपाल सिंह ने प्रमाण पत्र प्रदान किए। Rotary club of Jodhpur mid town की ओर से जोधपुर मुक्केबाजी संघ को 20 से अधिक बॉक्सिंग ग्लव्स भेंट किए गए। अध्यक्ष ललित गर्ग ने बताया कि रातानाड़ा स्थित ओल्ड कैंपस में मुक्केबाजी संघ जोधपुर के खिलाड़ियों को निःशुल्क प्रशिक्षण मुहैया कराते हैं। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना है, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।